अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो जनाब आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। मतलब इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं यूज़ होते और ये बहुत ही मज़े के बनती है। तो हम लोग आज बनाएंगे फ्राई किए हुए baingan. तो उसके लिए हमने क्या किए थे, baingan हमने थोड़े छोटे छोटे लिए हैं क्योंकि जो छोटे baingan होते हैं ना वो ज़रा ज़रा सॉफ्ट होते हैं और जो बड़े वाले होते हैं ना वो थोड़े सख्त होते हैं। तो हमने छोटे वाले baingan लेने और इनको इस तरह से पहले हमने धो लेना है और फिर हमने क्या करना है, इसको इस तरह से फोर पीसेस में कट करना है। पूरा हमने कट नहीं करना है, हमने इसको थोड़ा सा रहने देना है, ठीक है। और इस तरह से जो हमने कट लगाया उसके अंदर हमने हल्का हल्का सा नमक लगाना है, बहुत ज़्यादा नमक नहीं लगाना कि हम भर भर के इसको जो है वो नमक लगा दें, ठीक है। इसी तरह हमने इन सबको जो है वो कट करके और फिर नमक लगा लेना है। उसके बाद हम इसको करेंगे फ्राई। इस तरह आप लोग बनाएं, जिनको नहीं भी पसंद ना baingan वो भी कहेंगे कि वाकई में ये बहुत मज़े के लग बने हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने ज़रूर इसको ट्राई करना है और फिर मुझे बताना है कि कैसे लगे। अभी ये मैंने कुछ कर लिए हैं, इनको कट लगा के नमक मैंने वो लगा दिया था और अब हम इसको करेंगे फ्राई। हम लोग मस्टर्ड ऑयल यूज़ करते हैं इसलिए ये आपको थोड़ा येलो येलो लग रहा होगा। आप लोग नॉर्मल नॉर्मल ऑयल जो भी आप लोग यूज़ करते हैं ना वो इसमें ऐड कर लें और फिर इनको जो हमने नमक लगा के रखे हुए थे ना baingan, इसको हमने इस जो पतीली है हमारी उसमें डाल के हमने फ्राई कर लेंगे, ठीक है। जब तक वो फ्राई हो रहे थे मैंने सब baingan को कट करके और इसमें नमक लगा दिया और फिर मैंने जो था प्याज था वो भी कट कर लिया। और अब यहाँ पे ये जो फर्स्ट बैच मैंने डाला था ये यहाँ पे हो गया है फ्राई। फ्राई हमने बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं करना, ना ही बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पे करना है, तो हमने मीडियम फ्लेम पे इनको जो है वो फ्राई करना है, ठीक है। जब इस तरह से हो जाएगा तो फिर हमने इनको निकाल लेना है, ठीक है। अभी ये वाला मुझे थोड़ा सा लग रहा था कि इसमें थोड़ा सा कच्चा है ना, तो फिर मैंने इसको इसी में रहने दिया और सेकंड बैच के लिए जो बाकी baingan थे ये मैंने डाल दिया। अच्छा, ये वीडियो में baingan थोड़े जो है वो बड़े लग रहे हैं लेकिन ये थे छोटे छोटे से ना, ठीक है। तो मेरे तो ये फेवरेट है, जब भी कोई छोटे baingan हो ना तो मैं वो ले लेती हूँ, हम लोग ले लेते हैं और फिर हम लोग इसी तरह बनाते हैं। अच्छा, अभी baingan फ्राई हो रहे हैं तो मैंने जो था प्याज तीन बड़े साइज़ के वो कट कर लिए, चार से पाँच अदद मैंने सब्ज़ मिर्चें क्रश कर ली, दो मैंने टमाटर क्रश कर लिए थे और इसमें स्पाइस में स्पाइसेस में नमक, मिर्च, हल्दी और गरम मसाला और जो धनिया पाउडर वो डलता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ये था कि जो baingan थे वो सब फ्राई हो गए थे और अब हमने जो तीन बड़े प्याज कट करके रखे हुए थे उनको हमने इसमें ऐड करना है और इसको हमने फ्राई कर लेना है। ये वही ऑयल था जिसमें हमने baingan जो फ्राई किया, वो ऑयल हमने वेस्ट नहीं करना, उसी में हमने जो है खाना सारा बना लेना, ठीक है।
अब थोड़ा सा फ्राई हो गया, हमने बहुत ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करना प्याज को, बस थोड़ा सा उसको फ्राई करने, सौते करना है। उसके बाद हमने जो दो टमाटर क्रश करके रखे हुए थे वो डाल देने, बस एक मिनट के लिए उनको कुक करना है और उसके बाद हमने इसमें ग्रीन चिलीज़ ऐड कर देनी है। ग्रीन चिलीज़ ऐड करने के बाद एक मिनट के लिए उसको हमने कुक करना है और उसके बाद हमने जो स्पाइसेस है, नमक, मिर्च, हल्दी, गरम मसाला और धनिया पाउडर, ये ऐड करके इसमें हमने थोड़ा सा पानी डालना है और इसको तकरीबन एक से दो मिनट के लिए जो है मसाले को जैसे भूनते ना वो करना है, ठीक है। भून लिया, उसके बाद अब यहाँ पे हमारा जो मसाला था वो भुन गया है। अब हमने क्या करना है, हमारे जो फ्राई किए हुए baingan हैं ये इसमें ऐड करके हल्का सा हम इसको मिक्स करेंगे और जो थोड़ा सा मसाला होगा वो हम इनके ऊपर डाल देंगे, ठीक है। और फिर इसको हम तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे। और जब हमने इसको ढक के रखना है, इसको हमने दम की आंच पे ढकना है, ठीक है, ताकि इसको थोड़ा सा दम आ जाए, ठीक है। और उसके बाद ये जी हमारे पाँच से दस मिनट हो गए हैं और इतने मज़े के हमारे जो हैं वो baingan फ्राई baingan बन के तैयार हो गए। आप लोग कहेंगे वाकई में ये बहुत मज़ेदार है। जिनको नहीं पसंद ना उनको इस तरह से बना के खिलाएँ, वो आपकी तारीफ़ करते नहीं रुकेंगे। <laughs> तो बस जी एंड पे हमने डाल दिया है सब्ज़ धनिया और ये कितनी अच्छी लुक आ रही है। अब मैं इसको डिश आउट करके आप लोगों को दिखा रही हूँ कि ये कितने मज़ेदार बने हैं। आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है और मुझे बताना है कि मेरी आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी है। तो नेक्स्ट वीडियो तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।